कौन कहता है लहसुन प्याज के बिना सब्जी अच्छी नहीं होती। देखिए हमने ये patta gobhi और मटर की sabji बनाई, इसमें न तो लहसुन डाला ना ही प्याज बना डाला है और बहुत ही स्वादिष्ट और इसमें बहुत मसाले भी नहीं पड़े हैं। बहुत ही स्वादिष्ट, खाने में बहुत ही मज़ेदार लगेगा। रोटी पराठा आप किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो चलें फटाफट मैं आपको बना के दिखा देती हूँ। इसके लिए हमने कढ़ाई को गर्म किया और उसमें टू टेबल स्पून ऑयल डाला। क्योंकि कैमरा जूम है इसलिए आपको ये तेल ज़्यादा दिख रहा है। उसमें हमने वन पिंच हींग डाला और उसी में हमने एक चम्मच पाँच फोड़न डाल दिया। आपको तो पता ही पाँच फोड़न यानी जीरा, सौंफ, मेथी, अजवाइन और कलौंजी, और साथ में हम लोग इसमें थोड़ा राई भी डाल देते हैं, ये छठा चीज़ है। और उसी में हमने क्या किया, उसे चटकाने के बाद एक बिग साइज का टमाटर और दो हरी मिर्च का पेस्ट हमने बना के रखा था, उसे डाल दिया। और डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से पहले भून लेंगे। भू-, ये भूनने में इसका बस टमाटर का थोड़ा कच्चापन निकल जाना चाहिए, बहुत टाइम नहीं लगता, एक से डेढ़ मिनट में ये भुन, भुन जाता है। और जैसे ये इसका कच्चापन निकलने लगेगा हम इसमें मटर को डाल देंगे। और मटर आप अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इसमें हमने मटर डाला और इसे अब भूनना है, क्योंकि मटर थोड़ा सॉफ्ट करना होता है। आजकल पता नहीं क्यों मार्केट में जो मटर आ रहा है वो बहुत सॉफ्ट नहीं आ रहा, जबकि अभी तो मटर का सीज़न है। तो इसे हम ढक के और सॉफ्ट करेंगे, पर हमने अभी इसमें नमक नहीं डाला है। और देख लीजिए मटर हमारा जब सॉफ्ट हो जाएगा तो अब कुछ रेगुलर मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे, जैसे हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और उसी में हम डाल देंगे स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर। चूँकि ध्यान रखना है कि हमने इसमें हरी मिर्च का पेस्ट भी डाला है। और हाफ टेबल स्पून हमने हल्दी पाउडर डाल दिया। और इन सारे मसालों को डालने के बाद थोड़ी देर हम भूनेंगे और लगेगा कि इसमें बहुत सूखा सूखा है तो इसमें हम थोड़ा सा दो या चम्मच के लगभग पानी भी डाल देंगे। और डालने के बाद इसे अब क्या करना है, एक बार हमें ढक देना है। और लगभग एक डेढ़ मिनट ढकने के बाद देखेंगे तो आपके मसाले से चारों तरफ तेल भी छोड़ दिया है और मसाला अच्छा पकने लगा है। तो इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे और भूनने के बाद एक बात का ध्यान रखना है, इसमें हमने ढेर सारा धनिए की पत्ती डालनी है, पर इसे बाद में नहीं डालना है, हम मसाले के अंदर ही डाल देंगे ताकि मसाले का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया उभर के आएगा। ऊपर से आपकी इच्छा हो तो बाद में डालें या ना डालें, पर ये मसाले के साथ डाल के इसे हमें थोड़ी देर भूनना है। और भूनते हुए देखिए ये बिल्कुल ही मुलायम सॉफ्ट हो जाएगा।
वैसे भी धनिया की पत्ती तो तुरंत ही सॉफ्ट हो जाता है। और अब देखिए ये रहा पत्ता गोभी, जिसमें, जिसे हमने बहुत ही बारीक काट के अच्छे तरह से धो के और इसका पानी निकाल दिया है। और अब हम इसमें इसको ऐड करेंगे और डालने के बाद हम अब इसे चलाएंगे। पर एक बात का ध्यान रखना होता है, पत्ते गोभी को एक से दो बार हम ढक सकते हैं। बहुत ज़्यादा ढक देने से क्या होगा, ये खिला खिला नहीं होता है। तो इसे ढक अब बढ़िया से हमें इसे अब पकाना है। और अब सारी सामग्री को सॉफ्ट करने के लिए और टेस्ट को अच्छा आए इसके लिए क्या करते हैं, मेन इंग्रेडिएंट्स होता है नमक, जो हमें भूलना नहीं है। तो अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक जैसे ही हम डालेंगे, नमक डालते इसमें से पत्ता गोभी जो है वो प्या पानी छोड़ने लगेगा। तो अभी हमें इसमें कोई पानी नहीं डालना है, क्योंकि गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके इसे हमें ढकना है। आप देखिए जैसे जैसे हम चला रहे हैं इसमें से पानी छोड़ रहा है। तो अब हम इसे ढक देंगे और ढक के एक से डेढ़ मिनट तक ढक के हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये तुरंत ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं पत्ता गोभी कितने अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया और ये खिला खिला है। पर मटर और पत्ता गोभी सारी सामग्री जो है वो बिल्कुल पक से गए हैं। तो देख इस प्रकार आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपको अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब इसमें एक दो इंग्रेडिएंट्स और मैं ऐड करूंगी, वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो देख लीजिए पत्ता गोभी की सब्जी बहुत ही लजीज बन के तैयार हो रहा है और आप इसे जैसे चाहें रोटी पराठा के साथ खा सकते हैं। और तभी आपको मालूम पड़ेगा, एक बार ज़रूर बनाएं कि बिना लहसुन प्याज के भी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बन के उभरता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल हाफ टेबल स्पून से भी कम गरम मसाला और हाफ टेबल स्पून के लगभग में हम इसमें काली मिर्च पाउडर ज़रूर डालेंगे, यानी पेपर पाउडर। उससे क्या है, सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। पर गरम मसाला बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि हमने इसमें जो पांच फोड़न और धनिया की पत्ती डाली है उसी से स्वाद बहुत ही अच्छा हुआ। और इसमें देखिए कोई पानी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ी, ये बिल्कुल अच्छे से पक भी गया है और इसका पानी सब सूख गया है। तो देख सकते हैं सब्जी हमारी कैसी बनी है, बहुत ही लजीज, बहुत ही स्वादिष्ट। तो मैं आपको इसे सर्व करके भी दिखाती हूँ, बिल्कुल नज़दीक से दिखाती हूँ, आपको देख के मालूम पड़ेगा कि सब्जी कितनी ही अच्छी बनी है। तो इस प्रकार आप लोग एक बार ये सब्जी ज़रूर बनाएं, घर में सभी को पसंद आए आएगा। और बच्चे पत, पत्ता गोभी बहुत अच्छे से खा लेते हैं, उन्हें टिफ़िन में भी बना के दीजिए। बनाने में मुश्किल से फाइव मिनट।